बिहार की पटना सीटी के सुल्तान गंज इलाके में निगरानी विभाग के टीम ने ड्रग्स इंस्पेक्टर जितेंद्र कुमार के आवास पर चापे मारी की चापे मारी के दवरान टीम ने नोटों से भड़े पांच बोड़े दरजनों जमीन के कारजात सोने चांदी के था कोट से चापे मारी की इजाजत मिलने के बाद यह कारवाई की गई जानकारी के मुताबिक निगरानी विभाग के टीम ने ड्रग्स इंस्पेक्टर जितेंद्र कुमार के पटना सिटी के सुल्तान गंज पटना के गोला रोड जहानाबाद और गया इस्थित ठीकानों पर च्छापे मारी की टीम ने करोर रुपे की अवैस संपत्ति ऐठ करने का खुलासा भी किया है निगरानी विभात के अदिकारी का कहना है कि जितेंद्र के चारों ठिकानों पर च्छापे मारी लगता जारी है जब Puza自 अमनों का आकलन Där exc अंदाजा लगया जा रहा है कि अब तक कडिव 4 करोर रुपे से ज़्यादा बरामद किये गा जा चुके हैं नोटों के गिंदी के लिए नोट गिंदने वाली मसीनों का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। देखना यह होगा कि वकव गिरफतार होते हैं जो अभी तक चीजें बरामद हुई हैं उसमें भाड़ी मात्रा में कैश कई जमीन के कारजात सोने चांदी के आवुशान चार लगजरी कार समेथ कई अहम दस्तावेज बरामद किये गये हैं नोटों की गिंती लगतार जारी है आपको बता दें कि इस तरह से खूब कारवाई हो रही है कहीं SBU की रेड पर रही है कहीं निग्रानी की रेड पर रही है और हर भरस्ट अफसर के ऊपर कड़े एक्शन लिये जा रहे हैं जिनका जिनका भी लिस्ट में नाम है चाहे वह कितना भी बड़ा अधिकारी ही क्यो द्राग इंस्पेक्टर इनका सुल्तानगा जिसित मकान में आज आए से अधिक सर्वपती का मामला दर्जुआ है जिसके सिल्सिले में आज इनके आवास पर सर्च चल रहा है अधि तक सर्च में कुछ डॉक्मेंट्स हो रहा है कुछ औरनामेंट्स कुछ रूपिया बरामत हुआ है जिसका हम लोग अभी तूंटिंग कर रहे हैं देख रहे हैं तो किया का चब्र अचाप में जलेगें तो अभी तक तो ब्रुपिया इनका मकान पर आए इनका पना प्र अधार है क्या कुछ बढमन दुख अभी तक तो कुछ सुने चांदी का ओडनामेंट्स है कुछ नो करिया है अभी हम लोग काउंट कर रहा है अभी जो हम पता लगा ही नहें अभी तर्फ ट्रियर कर रहा है जाज जाज अब